बार कॉंसिल अफ हरियनन पंजाब के एक प्रतिष्ठापुन मुकाबले में विजेंदर एलावत फिर्ज से कौंसिल के सदसे चुने गए उनकी जीत से पानीपत में खुशी का माहूल है 2008 और 2013 में भी वे सदसे रह चुके हैं 2013 में वे बार कॉंसिल के चेर्मेन भी निर्वाचित हुए थे निया चेर्मेन चुने जाने तक ये कारेभार उनहीं के पास है विजेंदर सिंग डिप्टी एडवोकेट जनरल भी रह चुके हैं पानीपत बार के लिए एक औरव का विशे है कि वे आज भी इसके सदसे हैं हर्याना पुलिस के काबिल अधिकारियों में शामिल हरी सिंग एहलावत के वे मंचले पुत्र हैं उनसे बड़े परिक्षित एहलावत पानीपत के लीडिंग एडवोकेट माने जाते हैं वही उनके छोटे भाई नरेश एलावत हर्याना पुलिस में डीएस्पी प्रतपर कारेदत हैं वेजंदर सिंग को वकीलों के हक में एडवोकेट वेलफेर एक्ट लाग को कराने का श्रय जाता है हलक इनका वाइदा है कि इस एक्ट के तहट वकीलों को मिलने वाली चार लाग रुपे की साहता राशी को वे दस लाग रुपे तक करवाएंगे